थंड के वहांसे में सबसे जरूरी यह है कि अगर अवर्षयक हो तभी घड से बाहर निकलें और यदि घड से बाहर निकलना अवर्षयक हो तो पूरी तरीके से अपना थंड से बचाफ करके निकलें ठंड से बच्चाव के लिए सिड जरूर कवर करें खास करके बच्चों का जो सिड का सर्फे सेरिया होता है वो बहुत जादा होता है तो हमेशा हेड कवर करना बच्चों का बड़ा जरूर है और पैर में उनके मुझे ये जूते जरूर होने चाहिए क्योंकि अगर वो ठंडे फर्ष पर पह रखते तो ठंड एकदम से उनके अंदर जाती है बुजर्गों के बारे में मैं बात जरूर करना चाहूंगी कि बुजर्ग यदी संभव हो तो बहुत जल्दी स्नान करने के आदब कही लोगों के रहती है और उसके बाद बिना बदन को पहुचे वे सीधे ही वो पूजा करने के लिए चले आते हैं वैसे नहीं करना है सबसे पहरे बातरूम में अच्छी तरह से अपने बदन को पूच लेना है क्योंकि जब आपके शरी पे पानी रहता है तो वो बातवरण की जो थोड़ी बहुत भी गर्मी होती है वो लेकर एवापरेट होता है और आपको और ठंड महसूस कराता है और सुबह अगर संबह हो तो दस पजे से पहले यदि आप सनान करते हैं तो बिना पूरी तरह से सूखे बिना पूरी तरह से कपड़े पहने वे कभी भी बाहर बातरूम के न निकले जितने heart attacks होते हैं वो सुबह चार से दस मुझे की बीच में ही होते हैं उस समय पे सबसे important चीज ठंड से बचाव करना है ठंडे पानी से नहाना जानता को avoid करना चाहिए गुलगुरे पानी से नहाना चाहिए शरीर को अच्छी तरह से पोच कर अगर खपड़े पहन कर ही बाहर निकलना चाहिए नंगे पैर संबब हो तो न निकले मुझे जरूर पहन ले अगर आप पूजा करने पी जा रहे हैं तो दूले मुझे पहन कर और आप अच्छी तरह से पूजा करने जा सकते हैं तो यह बुजर्गों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि उनका एज के साथ में ब्लड प्रेशर बढ़ता है और ब्रेन को ब्लड सप्लाई कट अफ हो जाती है अगर ठंड होती है अगर ठंड होती है तो हमारे शरीक की सारी की सारी क्रियाएं ऐसी केंड़ित हो जाती है कि वो ठंड को बचाने में लग जाती है और ब्रेन को ब्लड सप्लाई कम हो जाते है और ब्रेन का अटाक यानि स्ट्रोक यानि पैल्डिसिस का अटाक होने की संभावना बढ़ जाती है और ऐसे ही हार्ट की ब्लड सप्लाई भी कम हो जाती है और हार्ट अटाक की समवाग में बढ़ जाती है यह जानने वसे दो सकते हैं अता अपने गर के बुज़र्गों को बचा के रखे जो यंगा जिरेशन है उसको काम पे जाना पड़ता है काम पे जाते समय वह यह जरूर धेयान में रखे कि वह गर्म-कपडों के साथ ही निकले और हाई स्पीड में टू-वीलर न चलाए क्योंकि अगर हाई स्पीड में वह टू-वीलर चलाता है तो पुरा का पुरा पुरा मुझ तो उसका कवर नहीं होता अगर नाग आके तो खुली ही होती है और उसके जड़ी ठंडी हवा की जोंके जो आते हैं उससे कई बार कुछ अलर्जिक टेंडेंसी भी वो डवलप कर लेता है नाग बैने लग जाती है, सैनुसाइटिस हो जाती है, सिद में जमा होने लगती है ठंड और उसको फिर बुखार आने लगता है और वो अपने काम पे जाने में असमर्थ हो जाता है तो वो अगर निकलता है तो कुरेल प्रोटेक्शन से निकले और अगर हो सके तो ख़वर्ड वेहिकल में ट्रावल करें अगर उसको डू वी लेट में या पैदल चलना होता है तो गती उसकी सीमित हो